सिहत लेई वर्दान है चोलान दा पाणी जानों लाब चोलान दा पाणी सिहत लेई एक वर्दान दा कम करदा है जदो चोलान नूँ खान लेई पकाया जान्दा है तो उसदे विच्चो निकलेया पाणी जिसनू चोलान दी पिस्वी किहा जान्दा है चौल पकाउन्टो बाध उसदा पानी सुटन दी था पीता जावे ता इस दे बहुत सारे फाइदे होने हन। आओ जानदे हां कार वीच चौला दा पानी किवे त्यार करिये ते इस दे की की फाइदे हन। चोला दा पाणी चमडी वाला अते सिहत लेई बहुत फायदे मंद हुंदा है चोला दा पाणी बुडापे नू दूर करन विच बहुत कारगर है एक करेलू नुस्खा चेरे दी रंगत नू निखारन विच भी मदद करदा है चौला दा पाणी पीन नाल सरीर चैनरजी आउंदी है अते कमजोरी दूर हुंदी है रोजाना रात नू सौन तो पहला रू नाल चौला दा पाणी अख्छा दे आले द्वाले लगाओ कुझ ही दिना च किलना दूर हो जान गिया चौला दा पाणी पीन नाल डाइजशन च सुदार हुंदा है क्योंकि इस च फाइबर्स पर पूर मातरा च हुंदे हन तटिया लगण ते चौला दा पाणी पीन नाल चेती आराम मिलेगा चौला दे पाणी च अंटी वाइरल प्रोपर्टी हुंदी है जिसनू वाइरल बुखार च पीन ते आराम अते ताकत मिलेगी लगातार उल्टिया ओन ते दिन च दो तो तिन कप चौला दा पाणी पीन नाल छेती रात मिलेगी रोजाना चौला दे पाणी नाल मू तोन ते किल, मुहासे, दाग, तब्यांतो छुटकारा मिलदा है चमणी वी कोमल बढ़ेगी अते चमक वदेगी चौला दे पाणी नू वाला शेंपू करन तो बाद कंडीशनर वांग वर्तो करो इस नाल वाल चडन दी समस्या तो छुटकारा मिलदे होए वाल कोमल अते सिलकी होनगे अते छेती वदनगे बढ़ाओन दी विदी इस लई तोहानू चौला नू साफ पाणी विच पंदरा तो वीह मिंट लई प्योन के रखना होवेगा जदो पाणी चिटा होन लगे ता इसनू किसे पांडे विच लेके थोड़ा जिहा उबाल लवो उबालन तो बाद पाणी नू ठंडा करके इस नाल चैरा तो लवो